गुर्मनी स्ट्रेंट्स, नॉलेज टाउर में आप सब का स्वागत है, आज का मेरा ग्रामर में एक टॉपिक्स है, जिसका नाम है, More Hints on the Usage of Determiners, देखिए, more Hints on the Usage of, on the Usage of Determiners. यह मेरा आज का Topics है, more Hints on the Usage of Determiners, जिसमें देखिए, पहला, Much and Many मच जो है, मच से किसी बस्तू की मात्रा का ग्यान होता है, संख्या के ग्यान इससे नहीं होता, और मेनी से संख्या के ग्यान होता है, ठीक है, आप देखिए, मच के साथ में, मच के साथ में, आपको Uncountable Noun आता है, Uncountable Noun, समझते हैं ना, Uncountable Noun, Uncountable Noun, यानी, ऐसा नाउन, जिसकी गीनती न की जा सके, या ऐसी बस्तू, जिसको हम गीनती न कर सके, वह ऐसे नाउन को Uncountable Noun कहते हैं, तो मच के साथ में, हमेशा Uncountable Noun ही आता है, जिसको हम, काउंट कर सकते हैं, या उसकी गीनती कर सकते हैं, ऐसा नाउन नहीं आता है, तो मच के साथ में, हमेशा Uncountable Noun ही आता है, एक जांबूल देखिए, आई है, आई है, नो मच राइस, आई है नो मच राइस, ए राइस जो है, है, राइस, राइस Uncountable Noun है, क्योंकि राइस, राइस की गीनती नहीं की जा सकती, इसलिए, राइस के साथ में, मच यहाँ पर सही यूज है, मच राइस, आच्छा, और दूसरा एक राइस यहाँ पूल लेजिए, है, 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 आज हू, अज है, मच राइस, शुगर, इसलिए, शुगर भी यहाँ पर, uncountable noun है इसलिए he has no much sugar much इस सुगर चुकी uncountable noun है इसलिए इसके साथ में मच आया हुआ है rice uncountable noun है इसलिए उसके साथ में मच आया हुआ है और मच से मात्रा का ग्यान होता है ठीक है इसमें दूसरा है many तो देखिए many जो है many के साथ में हमेशा आपको plural noun आता है ध्यां रखिएगा यह जो many है many के साथ में हमेशा plural noun आएगा जहां भी many होगा उसके साथ में plural noun आना ही आना है जैसे example देखिए I had not many friends I have not many friends यहां देखिए friends यानि मित्र या दोस्त तो मित्रों की मित्र जो है friends जो है यहां पर यह polar noun है friend में एस लगा हुआ है तो यह हो गया friends तो मेनी के साथ में और यह चुकि नाउन है तो मेनी के साथ में हमेशा ही plural noun आता है singular noun मेनी के साथ में कभी नहीं आएगा और दूसरा देखिए she has she has not many books देखिए बुक नाउन है किन्तु पुलर नाउन है books तो मेनी बुक्स मेनी के साथ में हमेशा पुलर नाउन का ही परियोग होगा ठीक है और वहाँ पर ऐसा नाउन रहेगा जिसकी जिसकी गिंती हम कर सकते हैं इसलिए जहाँ जहाँ मेनी जहाँ भी आएगा उसके साथ में जो नाउन होगा वह हमेशा पुलरल होगा singular noun नहीं होगा इसी प्रगाद का दूसरा है बोथ और इच यह सभी डीटेमाइनर्स है इसमें दूसरा जो है आपका बोथ और इच बोथ का हिंदी मीनिंग होता है दोनों और इच का मीनिंग होता है दो में से 1 दो में से 1 वन आफड़ टू तो इच का मीनिंग ही होता है वन आफड़ टू यानि दो का दो में से 1 अब देखिए यहां पर इसकी इच का देखिए इच कैसे होता है यह बोथ जहाँ भी आएगा बोथ के साथ में हमेशा plural noun ही राता है both जहां भी आएगा उसके साथ में हमेशा जो noun होगा ओ जो plural होगा plural माने समझते हैं ना plural माने कहा होता है बहु बचन ठीक है? आप लोगों को परहा गया है वचन जो आप लोगों को बढाए गया है तो एक बचन और बहु बचन singular noun और polar noun यह जो बोट के साथ में हमेशा polar noun का परियोग होता है बोट के साथ में बोट के साथ में singular noun का परियोग कभी नहीं होता है अब इसका example देखिए बोट sisters are playing देखिए बोट और बोट के बाद में जो नाउन आया एक पुल्दर लाउन है ठीक है इसको हमेशा द्यान पर रखेगा बोट जहां भी आएगा उसके साथ में जो नाउन आएगा वह हमेशा पुल्दर लाउन में होगा तो यह sister जो है आपका नाउन है किन्तु यह आपका पुल्दर लाउन है देखिए इसमें एस लगा हुआ है तो sister और sister तो sister जो हुआ आपको पुल्दर लाउन हुआ जो बोट के साथ में है हमेशा दिया रखेंगे बोट के साथ में जो हमेशा पुल्दर लाउन आता है जैसे अब बोट sisters आर प्लेइंग दोनों बाने खिल रही है एक और एजाम्पू लिए बोट बॉएच या बोट इस्टूडेंट लिए बोट इस्टूडेंट इस्टूडेंट यहां दो इस्टूडेंट यहां देखिए इस्टूडेंट आपका नाउन है लेकिन एप पुल्दर नाउन है इसलिए बोट के साथ में यह जो नावन आया यह पुलर नावन हुआ ठीक है बोथ इस्टुडेंट्स वे यह अपसेंट दोनों विद्यार्थी गरहाजित थे ठीक है तो इस बात को हम वेशा ध्यान रखिएगा कि बोथ के बाद में जो भी नावन आयागा वह हमेशा पुलर नावन में रहेगा य और इसमें का दूसरा है इच इच देखिए इच के साथ में हमेशा आता है सिंगलर नावन खुब ध्यान से समझे एक डिटर माइनर्स है और एक हर इस्टुडेंट के लिए जनना आवज सक है तो देखिए इच इच के साथ में हमेशा सिंगलर नावन आता है सिंगलर नावन यानि एक वचन आता है तो अब देखिए एगजांपल देखिए किलियर हो जाएगा इच इस्टुडेंट इच प्रजेंट इच इस्टुडेंट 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 देखिए हाँ पर इच के बाद में जो यहां पर जो नावन आया इस्टुडेंट देखिए इस सिंगलर में है यह सिंगलर नावन के अंतरगत है ठीक है तो इच इस्टुडेंट इच परजेंट परतेक विद्यार्थी परजन्ट यानि हाजित था उपस्तित था उपस्तित है ठीक है तो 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 सुध्यां रखीगा इच इच जहां कहीं भी आएगा उसके साथ में हमेशा और हमेशा जो नावन आएगा ओं सिंग्लों नावन में रहेगा पूलों नावन में कभी नहीं रहेगा इच के साथ में हमेशा सिंग्लों नावन का ही पर्योग होता है और एक तो यांपू ले सकते हैं इच बुआए इच इंटेलिजेंट इच बुआए इच इंटेलिजेंट यह देखें यहां पर इच बुआए देखें इच के बाद में जो बुआए आया बुआए एस सिंग्लर नावन में है बुआए यानि लर्का एक नावन है जो सिंग्लर है इसलिए इच के साथ में इच बुआए इस इंटेलिजेंट ठी है तो इस के बाद में इस के बाद में जो भी नावन आता है हमेशा सिंगुलन नावन में रहता है इसको हमेशा ध्यां रखेंगे अब मैं आता हूँ इसके बाद में all and every खुब ध्यान से इसको जानिए और समझने का परियास कीजिए यह बहुत काम के सब डिटर मैनस है all and every all and every all का मतलब होता है आप जानते होंगे all का मतलब होता है सब का सब मने पूरा का पूरा और यह भी मतलब होता है परते यानि हर एक ठीक है मेनी लिखना मैं आउस्ट नहीं समझता हूं all माने सब पूरा और यह भी माने होता है हर एक परते एक अब दखिए इसका अब यह समझना है कि all के साथ में जो नाउन होता है वो singular होता है या plural होता है तो ध्यार रखिएगा यह all जो है आपका all के साथ में हमेशा और हमेशा आपको पूरल नाउन ही रहता है और जहां कहीं भी all आएगा तो all के साथ में जो नाउन होगा हमेशा पूरल नाउन होगा एक जाम्बल देखिए all boys were playing यहाँ ध्यान दीजिए एक्जाम्बल वन में देखिए all all के बाद में जो बूरल नाउन आया वो पूरल है ठीक है तो all कहीं भी आएगा तो उसके साथ में जो नाउन आएगा वो हमेशा पूरल नाउन में रहेगा यानि बहु बचन में रहेगा और दूसरे एजाम्बल देखिए all girls all girls we are taking food अब देखिए यहां पर हमको पूरिया sentence से कोई मतलब नहीं है मतलब हमको है कि all के बाद में जो नाउन आया जो संगे आया वो देखना है यहां है कि ओ सींगलर यह पूरल तो मने जो ग्रामर का जो नियम है उसके अनुसार उस नियम का अनुसार और के बाद में जो नाउन आता है वो हमेशा पूरल नाउन में होता है इसले देखिए आप पर अल गर्ल्स एक girl आपका noun है लेकिन polar noun है यानि बहुवचन में है इसलिए all girls हुआ ठीक है अब दूसरा है every उसको भी जान लीजिए every अब देखिए every जो है ए सिंगुलर है तो जब every सिंगुलर है तो इसके साथ में सिंगुलर नाउन आएगा जैसे देखिए इसके every के साथ में हमेशा सिंगुलर नाउन यानि एग वचन संग्या रहेगा every कहीं भी इस किया जाएगा तो every के बाद में जो नाउन होगा वो हमेशा सिंगुलर होगा ठीक है अब इसे एजांपल देखिए एजांपल में देखिए आई वर्ट एवरी डे यान ध्यान दीजे आई वर्ट एवरी डे एवरी डे एवरी डे मतलब देखिए यहाँ पर एवरी जो आया हुआ हुआ है और डे आपका नाउन है किन्तु यहाँ पर देखिए सिंगुलर नाउन में है एवरी के बाद में जो नाउन दे आया हुआ है इस सिंगुलर है तो ग्रामर के नियम का नुसार एवरी जहां भी आएगा उसके साथ में जो नाउन होगा वो हमेशा सिंगुलर नाउन में होगा और देखिए दूसरा ही जांटूल, every day I go to school, every day I go to school, यहां देजिए, every day, देखे, every के बाद में जो day noun आया, वो singular noun है, इसलिए every कहीं भी आएगा, तो every के साथ में जो noun होगा, वो हमेशा singular noun में ही रहेगा, अब इसके बाद देखिए, आए, sum और any, यह भी determinants है, sum और any भी determinants है, आज मैं जो भी आपका पहा रहा हूँ, यह सभी के सभी determinants है, और उनका जो, उनकी जो users है, मैं उसी के बाद,